नमस्कार, InKhabar में आप सभी का स्वागत है। भारत की बैडमिंटन स्टार sainanehwal ने उत्तर प्रदेश के जिला पंचायत चुनाव में BJP की शानदार सफलता पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बधाई दी है। साइना की बधाई देने के बाद इस पर राज्य की राजनीति तेज गई है। राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। BJP की जीत पर चैंपियन बैडमिंटन प्लेयर साइना ने लिखा, योगी आदित्यनाथ सर, यूपी में जिला पंचायत चुनाव में मिली दमदार जीत की बधाई। जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में BJP ने शानदार जीत दर्ज की है। BJP ने कुल पिचहत्तर सीटों में से सड़सठ सीटें जीत ली है। इनमें से 21 सीटों पर BJP ने निर्विरोध चुनाव जीता है। यूपी में 2022 में विधानसभा चुनाव है। sainanehwal के इस ट्वीट पर विरोधी पार्टी ने तंज कसा है। राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने साइना को सरकारी शटलर तक बता दिया। चौधरी ने ट्वीट किया, सरकारी शटलर ने जनता के मत को दबाने में दक्षता हासिल करने वाली BJP को मान्यता दी है। मुझे लगता है कि मतदाताओं को उन, उनके फैसले को प्रभावित करने की कोशिश में लगे कुछ सेलिब्रिटीज को करारा जवाब देने की जरूरत है। गौरतलब है कि राष्ट्रीय लोकदल को जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में सिर्फ एक सीट पर सफलता मिली है। शनिवार को राज्य के तिरपन जिलों में हुए मतदान में अधिकांश जिलों में भाजपा और सपा रालोद कांग्रेस गठबंधन के उम्मीदवारों के बीच ही मुकाबला रहा। बसपा ने यह कहते हुए चुनाव का बहिष्कार किया था कि सरकार राज्य की मशीनरी का गलत इस्तेमाल कर रही है। चुनाव में सिर्फ सात सीटों पर भाजपा के उम्मीदवारों को जीत नहीं मिल सकी। इनमें से एक सीट पर रालोद, चार सीटों पर सपा उम्मीदवार को जीत मिली है। इनमें रालोद अपने गढ़ बागपत में और सपा अपने गढ़ एटा में चुनाव जीतने में सफल रही। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नज़र, आप देखते रहिए InKhabar.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।